बस से परेशान थी कि ये पार्सल आया कहाँ से है, इतना सामान ये ठीक है, मतलब चिप्स है।
क्या लिख रहे हैं बेटा? दिखाइए तो। ये क्या पूरा फैला रखी है जी?
क्या
सब नीचे ऐसे क्या फैला रखी है? थोड़ा साफ सफाई से काम करिए।
की थी तो हाँ, अभी गंदा हो गया फिर से।
मतलब बस एक ही बार
किचन में पोछी फिर गंदा हो गया।
कोई और आके गंदा कर जा रहा है क्या?
इतना सामान, इतना छोटा किचन है, उसमें से इतना सामान।
इतना छोटा किचन है,
छोटा किचन है नहीं,
इससे भी छोटा होता है क्या? इससे भी बड़ा होता है क्या?
हाँ बड़ा होता है ना, इतना छोटा सा रैक है।
इतना छोटा सा, इधर से लेके रैक इधर इधर,
एक ही वॉश बेसिन दिया होता है, एक जगह दिया होता है, तो उतना प्रॉब्लम नहीं होती ना।
तो उसे बोल तो पत्थर ला के रख देते हैं एक पे।
काहेला?
हाँ, काहे ला
हाँ
तेरी तकलीफ दूर हो जाएगी।
नहीं, दो तो अच्छा लगता है, लेकिन स्पेस कम पड़ जाता है।
ये क्या है?
भिंडी
और उधर क्या बन रहा है?
बन रहा है, मशरूम की सब्जी।
ये क्या लाई है? बस
और डेट है, पिस्ता है, ये सैलेड कट करके रखी हूँ, और ये वो है मशरूम है।
ग्रेवी तैयार हो रही है रोटी।
ठीक है, ठीक है,
ठीक है, ठीक है।
ठीक है। यार इतना मेहनत खाना बनाती हूँ, कहते हैं ठीक है।
हमें क्या दही बनेगा क्या? हम एक लाए थे
इसमें से स्मेल जा ही नहीं रहा है,
वो ऐसे ही रहता है, इसमें दही का रास्ता नहीं है,
मुझे उल्टी जैसा हो जाता है उसको महकती हूँ तो।
उल्टी जैसे वो। तो तेरे को महकना नहीं है ना, हमें खाना बस।
आप ही को खाना, मुझे नहीं खाना है। नहीं, मैं आप ही के लिए जमाऊंगी, मैं देखूंगी केवल।
तो महको मत ना, महको मत ना, बस खाओ।
ठीक, इसमें बस दही जमा देना है। दही ख़त्म हो गया है, दही है उसमें, ख़त्म हो गया है।
थोड़ा सा है बस।
कितना है, नहीं तो दुकान जाकर ख़रीदना पड़ेगा।
नहीं,
और आटा इतना सारा रखा हुआ है सुबह वाला, मैं ये कोई कि मैं देख ली, नहीं तो इसी तरह रह जाता
तेरा काम ही ऐसे है, किचन वो खोलती है तो देखती नहीं है कि अंदर क्या क्या है।
है।
खा लूँ क्या थोड़ा सा, थोड़ा सा खाऊँ क्या?
किचन में काम करते हैं तो उसी में से क्या हो गया?
सारे कपड़े फोल्ड करके अपना सोफा पे सजाया है, इतना सारा आपका सजाया हुआ देखे हैं।
लीजिए पेंसिल
काहे मैं लूँ।
वो।
तो भी ना आए हुए हैं दो पार्सल। एक पार्सल तो मुझे समझ में आया कि एक पार्सल ये मैंने ऑर्डर किया था, खोल के देखती हूँ। ये कुछ ना शरारा टाइप का शायद था, ये मेरे को खोल के देखना पड़ेगा। आलिया कट वाले में साइज़ मैंने एकदम छोटा मंगाया था, क्योंकि आलिया कट के कुछ भी कुर्ते होते हैं ना तो वो लूज़ लूज़ से होते हैं, तो एक साइज़ कभी भी छोटा मंगाओ। बाकी एक पार्सल और मैंने खोला तो अब पता नहीं ये किसने भेजा है, मैंने तो ऑर्डर नहीं किया। इनको भी कॉल करके मैं पूछी, ये बोलते हैं मैंने कुछ ऑर्डर मैंने नहीं किया है, एक्टिविटी बुक फॉर किड्स का है। समझ में ही नहीं आ रहा है ये कहाँ से आया, किसने ऑर्डर किया है, ना ये किए हैं ना मैं की हूँ, कुछ भी पता ही नहीं चल रहा है ये ऑर्डर। अभी हो रहा है दोपहर का टाइम, यहाँ मैं दाल बना रही हूँ और इधर मिल्क, और आज मैं बनाने वाली हूँ दाल पिट्ठा। तो पूरा स्पर्श ना राउंड राउंड किया था बॉल्स, और उसके बाद सारे मैंने बनाए हैं। जो मेरा पार्सल आया था ये अभी ओपन करने जा रही हूँ मैं कि कैसा है, क्योंकि देखना ज़रूरी होता है, कई बार साइज़ वगैरह के इशू आ जाते हैं। और स्पर्श स्कूल से आ चुका है, होमवर्क अभी कर रहा है। मैं ट्यूशन का होमवर्क कर लूँ क्योंकि फिर तब तक खाना भी बन जाएगा, फिर लंच करके फिर तुरंत इसको ट्यूशन पढ़ना है। 5 मिनट में दाल हो जाएगा, लेकिन 10 मिनट और लगेगा उसको पकने में। मैं सुबह से परेशान थी कि ये पार्सल आया कहाँ से है। एक्चुअली कल एक पार्सल आया हुआ था ये वाला, उसके बाद आज सुबह ये पार्सल आया, तो मुझे ये आया तो मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आया। और मैं अपने घर में अपने भाई लोगों से भी पूछ चुकी हूँ कि तुमने भेजा है क्या, तो उसने बोला मैंने नहीं भेजा। लेकिन जब मेरा ये वाला पार्सल आया ना तब मुझे पता चल गया कि ये पार्सल किसने भेजा है, क्योंकि इस पर नाम भी लिखा हुआ है। और पहले से मुझे आइडिया था कि ये वाला पार्सल का मुझे आइडिया था, इन दोनों पार्सल का बिल्कुल भी आइडिया मुझे नहीं था। वो मेरे से बड़ी हैं तो मैं उनको दी बोलती हूँ, बट हमारी जो बॉन्डिंग है बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। उनका नाम है पुष्पलता, उनका यूट्यूब चैनल है किचन वाला, पुष्पलता किचन है, और साथ में एक ब्लॉग वाला भी चैनल है आरिका मॉम ब्लॉग्स, ऐसे ही कुछ है, Indian mom Arika, Indian mom Arika ऐसे कुछ है, मैं आपको ना बता दूंगी। जो भी गिफ्ट्स है ना ये एनिवर्सरी का है, तो इनके लिए मतलब मेरे हस्बैंड के लिए दी ने भेजा है एक वैलेट, जो इन्होंने ऑनलाइन ये वाला बुक किया हुआ था। कल आया, उस टाइम पे मुझे भी पता नहीं था, हालांकि इन्होंने ही अनबॉक्स किया था इसको, लेकिन ये भी सोचते रह गए कहाँ से आया है, मैं भी सोचती रह गई कहाँ से आया है। उस टाइम पे हम जल्दी जल्दी में थे, निकलने वाले थे घूमने जाने के लिए, तो ये खोले, हम सोचे 5 मिनट तक बैठ के ऐसे ऐसे सोचते रहे कहाँ से आया, किसने भेजा होगा, लेकिन हमें कुछ आइडिया नहीं था। और मैं उस टाइम पे पूछी भी नहीं, आज मैंने पूछा है तो उन्होंने बताया है। तो ये काफ़ी अच्छा है, thank you so much दी। वैसे मैंने उनको बोला भी कि इस चीज़ की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी, उनका प्यार बहुत है हमारे लिए और मेरे लिए स्पेशली, और बाबू के लिए उन्होंने भेजा है।
ये एक्टिविटी बुक फॉर किड्स, और इसमें बहुत सारे मतलब एक्टिविटी करने वाली है। जो स्पर्श इसको देखा है ना तो एकदम ऐसे स्माइल कर रहा था। एंड ये जो लास्ट पार्सल है इसमें क्या है मुझे आइडिया नहीं है और उन्होंने बताया भी नहीं है कि इस पार्सल में है क्या।
और कुछ लोग इस गिफ्ट्स को देख के निगेटिव कमेंट्स भी कर सकते हैं, बट सबकी सोच अलग-अलग होती है, जो जैसा सोचे। और मैं दी को भी बोली, दी ने ये बोला था कि बस बड़ी बहन का प्यार समझ के आप ले लो, और मैं बहुत मन से भेजी हूँ। और बोलते हैं ना कि गिफ्ट अगर कोई भी देता है ना तो उसको एकदम स्माइल के साथ एक्सेप्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं इस पार्सल को खोली, ऊपर से गिफ्ट वाली पैकिंग थी, और जब मैं देखी ना तो इतना ज़्यादा मुझे खुशी, इतनी खूबसूरत सी ये साड़ी है कि साड़ी की मैं कितनी तारीफ़ करूँ। और ये गुजरात में रहती हैं वो, तो उस साइड का ना ये काफ़ी फेमस ये बांधनी प्रिंट जो होता है बहुत सुंदर लगता है और मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। और इस साड़ी का ट्रेंड भी कभी नहीं जाता, हमेशा रहता है। तो ये वाली साड़ी, और मेरा फेवरेट कलर भी येलो है, तो उन्होंने ऐसा चूज़ करके ही दिया है मुझे मेरा फेवरेट कलर। एंड साथ में बिंदी है, बिंदी भी काफ़ी अच्छी है। सारे कलर्स इसमें थे। आगे मैं ना बैक कैमरे से आपको दिखाऊंगी। थोड़ा सा यहाँ पे ना लाइटिंग का वो हो रहा था, प्रॉब्लम हो रहा था, इसलिए ऐसा आया। साथ में सिंदूर है। और ये एक ना मतलब मुझे देख के लगा, मैं एकदम शॉक हो गई कि ये ज्वेलरी में मतलब क्या है इस बॉक्स में, क्योंकि ज्वेलरी ही हो सकती है। तो जब मैंने इसमें ओपन किया तो ये ओपन नहीं हो रहा था। फिर ये मुझे ना थोड़ा अजीब लगा कि ये चीज़ नहीं भेजना चाहिए था उनको, लेकिन उन्होंने फिर बाद में मैं बात की तो उन्होंने बोला कि बस बड़ी बहन का प्यार है, बहुत मन से मैंने भेजा है, तो ठीक है। तो मैंने इसको जब ओपन किया तो इसमें बिछुआ है, ये आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर सा बिछुआ है, रिंग वाला बिछुआ है, ऊपर से घुंघरू लगे हुए हैं, काफ़ी खूबसूरत है, मुझे पसंद भी आया। एंड ये ना हाईलाइट नहीं हो रहा था।
तो गाइज़ ये देखिए, मतलब मैं ना सोच में पड़ गई हूँ कि उनको इतना भेजने की ज़रूरत ही क्या थी। मैं क्या बोलूँ इसके लिए, कुछ मेरे पास शब्द ही नहीं है बोलने के लिए। ये बिछुआ है, बहुत ही खूबसूरत है। साड़ी तो इतनी अच्छी लगी ना कि बस मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इसके ब्लाउज स्टिच करवा के और मैं <laughs> पहन लूँ, इतनी ज़्यादा प्यारी ये साड़ी है। नोज़ पिन है, नोज़ पिन मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देती हूँ, पता नहीं आप लोग को दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा है। थोड़ा सा ना ये चीज़ ना हाईलाइट नहीं हो रहा है। हाँ, ये रहा नोज़ पिन, अब दिख रहा है ना, थोड़ा सा दूर कर रही हूँ ना तब दिख रहा है। तो ये नोज़ पिन है, बहुत ही सुंदर सा है। और साथ में ये मैंने आपको दिखाया बिंदी भी बहुत अच्छा है, ये साइज़ बहुत ही कम मिलता है मुझे यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने आपको अपने गिफ्ट्स दिखा दिए हैं कि दी ने क्या भेजा है मेरे लिए। तो साड़ी तो मैंने बताया कितनी ज़्यादा सुंदर है कि मैं जल्दी ही इसके बाद जो भी फेस्टिवल आएंगे मैं कोशिश करूँगी कि इसको स्टिच करवा के और मैं पहनूँ। वीडियो शूट करने, और फिर आपको थोड़ी देर बाद इस ब्लॉग में फिर मिलती हूँ।
और ये नेक्स्ट डे का क्लिप है। मैं बहुत ज़्यादा अभी ना परेशान थी, रो रही थी, सुबह से ऐसे ही चल रहा था मेरे साथ। और कुछ चीज़ें ऐसी चल रही है ना कि जिसकी वजह से कभी-कभी इतना ज़्यादा मुझे दुख होता है कि भगवान ने मेरी किस्मत में क्या लिखा है।
मतलब इतना सोच सोच के दुखी हो जाती हूँ, फिर खुद को मनाती हूँ मैं खुद ही। क्या कर रहे हो बेटा,
Die.
क्या कर रहे हो?
Die.
Drawing कर रहे हो? आज स्पर्श स्कूल नहीं गया है क्योंकि मेरी तबीयत ना ठीक नहीं है, मेरे आईज़ में भी स्वेलिंग है एक आईज़ में, तो इसलिए मैं यहाँ सामने से ब्लॉग नहीं बनाऊंगी। इधर तो देखो, मम्मा को दिखाओ Drawing.
Die.
तो ड्राइंग में क्या बना रहे हो?
J.
तेज बोलो।
J.
चाहिए बना रहा है, दिखाना जरा क्या बना रहा है,
J. A.
दिखाना। तो यहाँ पे मैंने आज फ्राई किया है ढेर सारा चिप्स, मतलब चिप्स भी है इसमें और जो कलरफुल वाले आते हैं ना उसको भी, वो भी है, मिक्स करके इसको मैंने फ्राई किया है। स्पर्श खेली खेली कर रहा है, क्या कर रहा है स्पर्श इधर? हाँ क्या कर रहे हो बता दो, क्या हुआ आइज में?
Red color.
Red colour दिखाना। अच्छा आइज में कलर, उसमें से लेके आओ दवाई जल्दी, फटाक से दवाई लेके आओ, दवाई याद ही नहीं है आइज में डालने के लिए, ले आओ। पार्सल 2-3 पार्सल आया था, मैं गई थी ना तो नीचे रिसीव कर ली थी दी, और इसके लिए तो मुझे OTP मांगा। मेरा आईफोन का ना ईयरफोन नहीं था तो ये मैंने बोट का मंगाया है, और ना 60 आवर तक इसका प्ले टाइम है, तो ये चीज़ मैंने देख के ही मंगाया। बाकी का 20 आवर 25 मतलब ऐसे था। ये मुझे ये चीज़ सही लगा, बट इसको अनबॉक्स करके देखना पड़ेगा कैसा है क्या है। और एक और चीज़ मैं बहुत जल्दी आपके साथ रिवील करने वाली हूँ, बहुत जल्द करूँगी। अभी तक मैंने ब्लॉग में ये चीज़ नहीं बताया है, लेकिन बहुत जल्द करने वाली हूँ, तो आप लोग इंतज़ार कीजिए और आप लोग गेस कीजिएगा वो क्या हो सकता है जो मैं रिवील करने वाली हूँ। <laughs> मेरे लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है, आप लोग गेस करना, बताना। यहाँ तो फटा हुआ है ना थोड़ा, तो यहाँ से खोल के देख लेती हूँ। चेंज नहीं किया है और ऐसे ही घूम रहा है, पसीना सुखा रहा है ना, पसीना सुखा रहा है। वो ये ब्लॉग 2 दिन पहले शुरू हुआ था, बट आज मैं सोची हूँ क्योंकि मुझे ब्लॉग डाले भी 2 दिन हो चुके हैं, तो बस ब्लॉग पोस्ट करना ही। आज मैं सोची थी कि आज कंप्लीट करके मैं इस ब्लॉग को डालूंगी। और अभी स्पर्श उधर से आया और बोलता है मुझे क्या काटा, मच्छर काटा। क्या काटा था तुम्हें?
Masakata.
कहाँ काटा?
Epe.
कहाँ पे? यहाँ पे। इसको हर जगह ना मच्छर ही काटता है और हर जगह इसको रेड कलर हो जाता है। और तो मैंने बोला मुझे भी मच्छर काटा, तो मेरा देख रहे थे कहाँ इसका काटा, स्वेलिंग तो है नहीं, मच्छर काटा।
Hi, Mama.
हाँ तो सॉरी मम्मा को बोल रहे हो तो उस चीज़ को फॉलो भी करो, ओके?
Follow.
हाँ बोलो तुम।
Daddy come.
Train नहीं दिखाऊंगी मैं, ट्रेन दिखाने वाली चीज़ नहीं है, ओके?
Okay.
हाँ अब पापा आएंगे तो पापा क्या लेके आएंगे? कुछ लेके आएंगे कि मम्मा खाना बनाए?
Okay.
खाना नहीं सॉरी, कुछ नाश्ता बनाए। बोलो
Nata wana.
क्या बनाऊं?
आलू
हाँ,
पराठा।
आलू पराठा खाएंगे। <laughs> स्पर्श, आलू पराठा इस समय खाओगे? डिनर में आलू पराठा खा लेना, ओके। चलो चलती हूँ किचन में, क्या करना है। यहाँ तो प्रोडक्ट आया हुआ है, इसका वीडियो बनाना था, 3 दिन से ऐसे ही रखा हुआ है।
बस अभी आ चुकी हूँ मैं किचन में। अभी ना ये वीडियो ब्लर ब्लर सा आ रहा है क्योंकि कैमरे पे कुछ लग गया था, मैं ध्यान नहीं दी, और जब ये वीडियो एडिट कर रही हूँ तब मैं देख रही हूँ कि ऐसे मेरी वीडियो क्लिप बनी हुई है। तो ये गैस स्टोव साफ़ कर रही थी, मेरा किचन बहुत ज़्यादा गंदा था। दोपहर में दाल बनाई थी ना तो पूरा छींटा पड़ गया था, कई बार निकल जाता है ना प्रेशर कुकर से। तो फिर मैं थोड़ा सा पीताम्बरी डाली, विम बार लगा के और फिर क्लीन की, तब मैं कपड़े से साफ़ कर रही हूँ उसको, और साथ में इसका जो स्टैंड ऊपर वाला वो मैं साफ़ कर दे रही हूँ।
बस कितना ज़्यादा मेरा किचन गंदा दिख रहा था, एकदम नीट एंड क्लीन हो गया, ये देख सकते हैं। मतलब जो ऐसे तो कड़ी पत्ता है पौधा हमारे पास, जो सुखाया हुआ रहता है ना वो ख़त्म हो गया था। तो इधर हिमाचल वगैरह में ना बहुत ज़्यादा ये कड़ी पत्ता का जंगल, इसको मतलब जंगल जैसा होता है, तो ये इतना सारा लेके आ गई। इसको मैं अच्छे से रात में वॉश कर दूँगी और कल इसके पत्ते सुखाऊंगी धूप में और डब्बे में रख दूँगी। तो ये बहुत ज़्यादा काम आता है, मतलब जब कड़ी।
फिर हो गया था अभी शाम का टाइम और इस टाइम पे मैं मंदिर में दीप जलाती हूँ और इस ब्लॉग को करूँगी यहीं पे एंड। होप आपको ब्लॉग पसंद आया होगा। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।